इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ play store ka password kaise pata kare, play store ka password kaise देखें। दोस्तों अगर आप भी अपना play store अकाउंट का password को पता करना चाहते हैं और अगर आपको पता नहीं है play store id ka password, तो फिर इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज के इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाने वाला हूँ कैसे आप अपने play store id ka password को देख सकते हैं। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों play store ka password को देखना या फिर पता करना काफ़ी ज़्यादा आसान है, बस आपको वीडियो को ध्यान से लास्ट तक पूरा देखना है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Play store id ka password पता करने के लिए सबसे पहले तो आपको यहाँ पे play store पे आ जाना है। अब यहाँ पे जैसे आप play store पे आते हैं कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आने के बाद आपको ऊपर के साइड में प्रोफाइल का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जी लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको आपका फ़ोटो भी देखने को मिल सकता है। सिंपली आप यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे जैसे आप क्लिक कर देते हैं कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाता है। यहाँ पे आने के बाद आपको जो भी play store id ka password पता करना है वो वाले अकाउंट को आपको यहाँ पे स्विच कर लेना है। यहाँ पे एक तीर का निशान है, यहाँ पे क्लिक करके आप अपना दूसरा आईडी का भी password पता कर सकते हैं। मुझे अपना यही आईडी का password को पता करना है तो सिंपली हम क्या करेंगे, यहाँ पे नीचे के साइड में लिखा हुआ है गूगल अकाउंट, सिंपली आपको गूगल अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब दोस्तों जैसे आप यहाँ पे आ जाते हैं कुछ इस प्रकार का इंटरफेस फिर से आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे आपको स्लाइड करना है कुछ इस प्रकार से और यहाँ पे डाटा एंड प्राइवेसी के बगल में एक सिक्योरिटी का ऑप्शन होता है। सिंपली आपको यहाँ पे सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे आप सिक्योरिटी पे आ जाते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप हल्का नीचे के साइड में आइएगा तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा how you sign in into Google. यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी सारा ऑप्शन है। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, नीचे के साइड में password का जो ऑप्शन है सिंपली आपको password वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब दोस्तों जैसे password पे आप आ जाते हैं कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे आपको password डालने के लिए बोला जाएगा, लेकिन दोस्तों मैं तो अपना password भूल गया हूँ और मुझे अपना password याद नहीं है, मैं यहाँ पे पता करने वाला हूँ। तो मैं आपको जो तरीका बताने वाला हूँ इसकी मदद से आप अपना जो है गूगल अकाउंट का password को चेंज कर सकते हैं और जो आप नया password बनाइएगा वो आपका password हो जाएगा। साथ ही साथ आपको यहाँ पे नंबर पे ओटीपी भी नहीं आएगा और यहाँ पे मोबाइल नंबर पे जो है मैसेज भी नहीं आएगा। आपको जो है कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही आसानी से आप अपना password को चेंज कर सकते हैं, बदल सकते हैं, नया password बना सकते हैं। यहाँ पे आपको सिंपली करना क्या है, फॉरगॉट password का जो ऑप्शन है यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे आ जाते हैं यहाँ पे थोड़ा सा समय लगा और यहाँ पे कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आपके सामने आ जाता है। यहाँ पे लिखा हुआ है यूज़ योर फिंगरप्रिंट, फेस और स्क्रीन लॉक, यानी कि यहाँ पे जो है आप अपना स्क्रीन लॉक, फिंगरप्रिंट या फिर जो है कुछ भी लॉक आप अपने फ़ोन में लगाए हुए हैं तो वो लॉक डाल करके आप अपना password को बना सकते हैं। आपको यहाँ पे कोई भी ओटीपी डालने की ज़रूरत नहीं होता है। सिंपली आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
यहाँ पे कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का जो है ऑप्शन आएगा। अगर आपके फ़ोन में यहाँ पे इस प्रकार का ऑप्शन नहीं आता है तो ट्राई अनदर वे पे आप क्लिक कीजिएगा तो आ जाएगा। ठीक है, मेरे फ़ोन में यहाँ पे आ गया और मैंने अपने फ़ोन के अंदर फिंगरप्रिंट लॉक लगाया है, तो मैं यहाँ पे अपना फिंगरप्रिंट हटाऊंगा अपने फ़ोन के अंदर तो पासवर्ड बनाने का ऑप्शन आ जाएगा। अगर आपने अपने फ़ोन के अंदर स्क्रीन लॉक लगाया है तो स्क्रीन लॉक जैसे आप डाल दीजिएगा यहाँ पे ले लेगा। मैंने यहाँ पे अपना फिंगरप्रिंट डाल दिया और यहाँ पे आप देख सकते हैं पासवर्ड बनाने का ऑप्शन आ गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं न्यू पासवर्ड लिख करके आ गया। यहाँ पे मुझे अपना एक नया पासवर्ड बना लेना है। कंफर्म पासवर्ड के अंदर सेम पासवर्ड हम दोबारा डाल देंगे। चलिए हम अपना एक नया पासवर्ड बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपना पासवर्ड बना लिया। अब यहाँ पे सिंपली आपको चेंज पासवर्ड पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे चेंज पासवर्ड पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे दोबारा से चेंज पासवर्ड का ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं योर पासवर्ड वाज चेंज और यहाँ पे हमारा पासवर्ड चेंज हो गया। यानी कि मैंने अभी जो पासवर्ड बनाया है वो हमारा गूगल अकाउंट यानी कि Play Store id ka password बन गया और पुराना वाला पासवर्ड का अब मुझे कोई काम नहीं है। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।